आईफोन के सालाना इवेंट में आईफोन की नई सीरीज के बारे में तो जानने को हर कोई बेकरार रहता है लेकिन फोन के साथ ही एपल के दूसरे गैजट्स को भी जानने का इंतजार हर कोई करता है इस बार भी फोन के साथ जिन दो गैजट्स को एपल ने लॉंच किया है उन में शामिल है वाज सीरीज एट और एरपोर्ट्स प्रो सेकंड जेनरेशन सबसे पहले जानते हैं एपल की नई वाज सीरीज की कीमत कमप्री ने वाज सीरीज आर्ट को बड़े डिस्पले और बाड़ी टेंपरेचर सेंसर समेथ ज्यादा हेल्थ फीचर्स के साथ लॉंच किया है इसकी कीमत 45,900 रुपए है वहीं एपल वाज सी 29,900 रुपए में आएगी जबकि एपल वाज अल्ट्रा की कीमत 89,900 रुपए ह सीरीज आर्ट और S.E. 16 सितंबर से उपलब्ध होंगी जबकि अल्ट्रा 23 सितंबर से मिलेगी अगर इन घड़ियों की खूबियों के बारे में बात करें तो वाज सीरीज आर्ट में Always on Retina Display, Blood Oxygen App, High and Low Heart Rate Notification जैसे फीचर्स हैं इसमें ECG App, Crash Detection, Fall Detection के फीचर्स भी हैं वहीं Apple Watch SE Water Resident और Swim Proof होने के साथ ही International Emergency Calling जैसे फीचर्स से लेस है Apple Watch Ultra ज्यादा गहराई और ज्यादा देर तक पानी में बिना किसी नुकसान के रह सकती है इसमें Temperature Sensor के साथ Depth Gaze, High G, Accelerometer है Smart Watch इसके लावा Apple ने इस एवेंट में Airports Pro Second Generation भी पेश किये Airports Pro की कीमत 26,900 रुपाय है इसके ओडर 9 सितंबर से किये जा सकेंगे और ये 23 सितंबर से उपलब्ध होंगे इन्हें एक बार चार्ज करने के बाद लगातर 6 घंटे तक इस्तमल किया जा सकेगा Airports और इनका केस पानी और पसीने से बेशार रहते हैं इनमें Dynamic Head Tracking के साथ Personalized Special Audio है Active Noise Cancellation and Additive Transparency है इनमें Touch Control, Skin Detecting Sensor, Speech और Motion Detecting Accelerometer भी है यानि हर बार की तरहें अपने ट्रेंड को बरकर रखते हुए Apple ने नई खुबियों और नई तकनिक से लेस गैजर्स पेश किये हैं कर दो कर दो दो कर दो कर दो किया है